की बड़ी खबर से शुरुआत करेंगे। आपको बताते चले कि Jammu के अंदर Gupkar Declaration की बैठक का दौर जो है वो शुरू हो चुका है। People Alliance for Gupkar Declaration की आज Jammu में हो रही है बैठक और नैका अध्यक्ष डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के आवास पर यह बैठक लगातार जारी है। बैठक में छह राजनीतिक दल रणनीति कर रहे हैं और रणनीति पर ही पूरी तरह से मंथन किया जा रहा है। Jammu के कई सामाजिक संगठन भी बैठक में मौजूद हैं और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के आवास के बाहर चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था कर दी गई है। और आपको ये बताते चले कि जिस तरह से People Alliance for Gupkar Declaration लगातार बैठकों का दौर शुरू किए हुए हैं, पहले Kashmir के अंदर बैठकों का दौर शुरू किया गया, लेकिन आज 7 नवंबर और 7 नवंबर के दिन बताया गया था कि Gupkar Declaration Jammu के अंदर बैठकों का दौर शुरू करने वाली है। तो महज आज वो दिन है जहां पर बैठकों का दौर शुरू कर दिया गया है Jammu संभाग के अंदर भी। लेकिन ये भी बताते चले कि महबूबा मुफ्ती ने भी अपनी जो कवायद जो है वो जारी रखी हुई है, लेकिन People Alliance for Gupkar Declaration ने आज यहां बैठक का दौर शुरू कर दिया है। नैका अध्यक्ष डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के आवास पर यह बैठक हो रही है, जहां पर कई राजनीतिक दल पहुंचे हुए हैं और राजनीतिक दल जो है वो पूरी रणनीति पर मंथन करते हुए भी नजर आ रहे हैं। तो Jammu के कई सामाजिक संगठन भी बैठक में हिस्सा ले रहे हैं। साफ तौर पर आप देखिए कि किस तरह से बैठक के अंदर लगातार अलग अलग नेता जो है वो पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के आवास के बाहर पूरी तरह से निगरानी भी रखी गई है। चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था यहां पर कर दी गई है। और जाहिर तौर पर अब देखना यह होगा कि बैठक के अंदर किन किन मुद्दों को लेकर चर्चा होती है, किन किन मुद्दों को लेकर मंथन किया जाता है। और बैठक में छह राजनीतिक दल जो है वो रणनीति पर पूरी तरह से मंथन करेंगे। और अहम सवाल यहां पर यह है कि कोरोना महामारी को मद्देनजर रखते हुए हर एक एसओपीज का पालन करते हुए ये बैठक यहां पर की जा रही है। और नैका अध्यक्ष डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की अगर हम बात करें तो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के आवास में ही ये पूरी बैठक यहां पर होनी है, क्योंकि People Alliance for Gupkar Declaration के प्रेसिडेंट हैं फारूक अब्दुल्ला और प्रेसिडेंट के तौर पर अब ये बैठक का दौर यहां पर शुरू कर दिया गया है। और देखना यह होगा कि जिस तरह से कारगिल के अंदर भी उमर अब्दुल्ला पहुंचे हुए थे, कई पार्टियों का सहयोग जो है वहां पर उन्हें मिला है भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर। अब देखना यह होगा कि क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस यहां पर अपनी कवायद शुरू कर पाती है, क्या यहां आम जो नागरिक हैं उनसे भी मिलना होता है या नहीं, या फिर सिर्फ और सिर्फ जो छह राजनीतिक दल हैं उन्हीं से बैठक होगी और उन्हीं के साथ रणनीति पर मंथन किया जाएगा। लेकिन।